हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 मिनट Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है। टॉपिक जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, सिलेबस में मेंशन्ड है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। वो है रिसोर्स Conflicts And Blocking. इसको आज पूरी तरीके से समझते हैं। आपका ज़्यादा मैं समय लेने वाला हूँ नहीं, अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मैं डिलीवर करने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू। तो भैया कहानी कुछ ऐसी है इस टॉपिक की कि यहाँ पे जो जॉब्स है, मान लीजिए दो जॉब है, let's make it simple, दो जॉब्स है मेरे पास यहाँ पे। अब इन दो जॉब्स में ना अनबन हुई पड़ी है, झगड़े हो रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, कंटेंट हो रहे हैं, किसको लेके? सिर्फ एक रिसोर्स को लेके, जो सेम टाइप की रिसोर्स है, बराबर। तो सिचुएशन कैसा है विजुअली मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। यहां पे एक जॉब है J1 और उसी वक्त यहां पे भी एक जॉब है J2। चलो दो जॉब्स के साथ खेलते हैं। अब यहां पे एक रिसोर्स है R, one unit of resource यहाँ पे अवेलेबल है। अब होता क्या है, सिनारियो क्या है, सिचुएशन क्या है कि यहाँ पे ऑलरेडी जो है J1 ने रिसोर्स R को अलोकेट कर रखा है, मतलब R को अपने कब्जे में ले रखा है एग्जीक्यूट करने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली जॉब है उसे बहुत सारे रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होती है एग्जीक्यूट करने के लिए, सिर्फ प्रोसेसर की नहीं और भी कई सारे रिक्वायरमेंट्स होती हैं। उसमें से एक रिक्वायरमेंट रिसोर्स आर है जिसको उसने अपने कब्जे में कर रखा है और J1 जो है वो एग्जीक्यूट कर रहा है। लेकिन उसी क्षण जो J2 है वो प्रकट हो जाता है, वो सामने आ जाता है और J2 भी मांगे अपनी रखता है कि मुझे यही रिसोर्स चाहिए। जिद्दी बच्चे की तरह अड़ गया, बोलता है मेरे को ये रिसोर्स चाहिए, लेकिन जबकि उसको पता है कि ये रिसोर्स पहले ही J1 के पास एग्जिस्ट करती है, उसने पहले ही इसको एलोकेट कर रखा है। तो उस क्षण जो है J2 की जो रिक्वेस्ट है वो शेड्यूलर साफ मना कर देता है, डिनाई कर देता है। सिंपल एज that. वो जो उसकी रिक्वेस्ट है उसको सिंपली डिनाई कर देता है। रिक्वेस्ट कैसे करता है, तो हम लोगों ने देखा था यार किसी एक रिसोर्स को रिक्वेस्ट करनी तो जॉब क्या करता है, एक लॉक उसके ऊपर रखता है। लॉक जैसे कि फॉर एग्जांपल ये लॉक है एल और वो रिसोर्स है आपका आर, करेक्ट, और उसकी वन यूनिट अवेलेबल है सिर्फ, तो हम उसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं कुछ इस तरीके से। तो J2 ने क्या किया था, ये रिक्वेस्ट की थी कि मुझे लॉक चाहिए रिसोर्स आर के ऊपर, ओके, और वो भी एक यूनिट ही चाहिए उसमें। हम्म, तो वो जो रिस्पेक्टिव रिक्वेस्ट थी जो आपके जॉब J2 ने की थी, वो शेड्यूलर क्या कर देता है, पूरी तरीके से डिनाई कर देता है, फेल कर देता है। अब ये करने के बाद जो है J2 का क्या हाल होता है वो भी जरा देखने लायक है, कैसे होता है। तो J2 की रिक्वेस्ट तो भैया अभी ज्यादा उसको भाव नहीं दिया, उसको बोला चल नहीं देता तेरे को, निकल यहां से। तो J2 क्या होता है, अभी एक स्टेट में चला जाता है जिसे हम कहते हैं ब्लॉकिंग स्टेट या ब्लॉक हो जाता है। I hope you are understanding. तो J2 क्या हो जाता है आपका, पूरी तरीके से ब्लॉक्ड हो जाता है, ओके, रूट के बैठ जाता है कि मेरी मांगे पूरी नहीं की गई है, मुझे जो रिसोर्स आर चाहिए था वो मुझे नहीं दिया गया है, तो मैं एग्जीक्यूट नहीं कर पाऊंगा, तो इससे अच्छा मैं ब्लॉक्ड हो जाता हूं। इसके बाद क्या होता है और, और क्या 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 चीजें होती हैं J2 के साथ, तो आपकी जो एक क्यू होती है, क्यू कौन सा है, क्यू डेटा स्ट्रक्चर, जो कि आपका स्पेसिफिकली रेडी जॉब क्यू है। रेडी जॉब क्यू मतलब क्या, वो रिस्पेक्टिव क्यू जिसके अंदर आपके जो रेडी टू एग्जीक्यूट जॉब्स हैं उन्हें आप बिठाते हो, और जो हेड ऑफ आपका क्यू होता है, हेड ऑफ क्यू, वहां से एक एक करके जॉब निकलता है और प्रोसेसर को दिया जाता है फॉर एग्जीक्यूशन। इस तरीके से आपका रेडी क्यू होता है। अब ये जो रेडी क्यू है इसके अंदर जो जॉब J2 आपका पहले बैठा था बिफोर रिक्वेस्टिंग, अब तो वो ब्लॉक हो चुका है।
अब वो ब्लॉक्ड J2 किस काम का, तो उसे उस रेडी क्यू में से बाहर निकाल दिया जाता है, बराबर, उसे उस रेडी क्यू में से बाहर निकाल दिया जाता है और वो ब्लॉक स्टेट में तब तक रहेगा, वो ब्लॉक्ड तब तक रहेगा आपका J2 जब तक J2 की सारी मांगे पूरी नहीं की जाती, जब तक उसकी रिक्वेस्ट को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता, जब तक उसको जो चाहिए वो नहीं दिया जाता, तब तक वो ब्लॉक स्टेट में रहता है। और एक बार अगर उसे दे दिया जो उसे चाहिए तो वो क्या हो जाता है, अनब्लॉक हो जाता है। I hope you have understood these two terms कि कैसे एक रिस्पेक्टिव जॉब जो है वो आपका ब्लॉक्ड हो रहा है और अनब्लॉक हो रहा है। I hope you are understanding. तो एक बार उसको रिसोर्स मिल गई, फ्री हो गई, तो ऑब्वियस सी बात है नाराज होने की कोई बात नहीं है, ब्लॉक होने की कोई बात नहीं है, वो सिंपली अनब्लॉक हो जाता है। उसके बाद उसे वापस से रेडी क्यू में रख दिया जाता है and as per the schedule उसे एग्जीक्यूशन के लिए प्रोसेसर के पास भेज दिया जाता है। सिंपल एज दैट, ये पूरी कहानी थी। ओके, इस रिस्पेक्टिव टॉपिक की कुछ इस तरीके से। कठिनाई तब और बढ़ती है जब आपके पास कुछ और फैक्ट्स होते हैं। जैसे कि एक कठिनाई ऐसी है कि अगर मेरा ये जो रिसोर्स है, सोचिए अगर ये रिसोर्स मेरा नॉन प्रीएम्प्टेबल टाइप रिसोर्स है, नॉन प्रीएम्प्टेबल, प्रीएम्प्टेबल नहीं, प्रीएम्प्टेबल नहीं, नॉन प्रीएम्प्टेबल टाइप अगर ये रिसोर्स है, इसका मतलब ये कि अगर एक बार रिसोर्स इस J1 के पास चला गया तो वो तभी उसको छोड़ेगा जब तक J1 का पूरा एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं हो जाता। तो अभी J1 तो बहुत समय ले सकता है एग्जीक्यूट करने के लिए, तब तक ये आपका ब्लॉक स्टेट में रहेगा। सिंपल एज दैट, बराबर है कि नहीं, सिंपल लॉजिक है। तो यहाँ पे प्रीएम्प्टेबल नेचर जो है, या फिर मैं यूं कहूं जो non preemptible, non preemptible nature जो है, उस वजह से आप कह सकते हो कि यहाँ पे ये ब्लॉक स्टेट में ज्यादा देर तक रह सकता है अगर इसका एग्जीक्यूशन टाइम ज्यादा है, बिकॉज आर तब तक J1 को नहीं छोड़ेगा जब तक वो J1 पूरा एग्जीक्यूट नहीं हो जाता। एक और चीज है कि यहाँ पे मान लो यार मेरे पास ऐसे और भी कई सारे यूनिट्स होते हैं रिसोर्स आर के, और भी कई सारे यूनिट्स होते हैं लाइक दिस यूनिट्स, मतलब जैसे कि सिंपल अगर मैं बताऊं आपके सिस्टम में अगर एक रिसोर्स है, मान लीजिए प्रिंटर एक रिसोर्स है, बराबर आपके सिस्टम से जुड़ा हुआ, और अगर मैं उसमें कहूं या फिर आपसे पूछूं कि कितने प्रिंटर्स है भाई साहब, तो आप बोलोगे पांच प्रिंटर है। लेट्स कंसिडर दिस आंकड़ा पांच प्रिंटर है। तो मैं क्या कहूंगा कि भाई आपके पास जो रिसोर्स है प्रिंटर, उसके पांच यूनिट्स आपके पास अवेलेबल है, उसके पांच यूनिट्स आपके पास अवेलेबल है। तो इसी तरीके से अगर मेरे रिसोर्स आर के कुछ ऐसे यूनिट्स अवेलेबल होते, फ्री होते, तो मैं उसे सिंपली J2 को दे देता ताकि उसकी रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाती, उसको ब्लॉक भी नहीं होना पड़ता और एग्जीक्यूट भी हो जाता। I hope you are understanding. लेकिन जब ऐसे आपके उस रिसोर्स के यूनिट्स फ्री नहीं है, दे आर नॉट फ्री, उस केस में आपका J2 सिंपली ब्लॉक हो जाता है और तभी अनब्लॉक होता है जब उसकी मांगे पूरी होती है, फिर उसके बाद रेडी क्यू में डाल के उसे शेड्यूल किया जाता है और एग्जीक्यूट किया जाता है। सिंपल एज दैट, ये थी पूरी कहानी। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा तो लाइक कर दीजिए और उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।